तो हेलो नमस्कार, स्वागत है यार एक और नए और शानदार वीडियो में। कल जैसी Redmi Note 10 series launch हुई है, उसके बाद अब सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन बनी हुई है कि अब Redmi Note 10 Pro को लिया जाए या फिर Realme X7 को लिया जाए, क्योंकि Realme X7 आपको उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में AMOLED पैनल 60 हर्ट्ज वाली और साथ में एक आपको पावरफुल 5G chipset दे रहा है। और वहीं बात करें अपने Redmi Note 10 Pro की, तो ये 3000 कम में सबसे कमाल की डिस्प्ले उस प्राइस के हिसाब से और ओवरऑल एक कंप्लीट पैकेज दे रहा है। लेकिन फ़र्क है कि यहाँ पे एक 4G chipset मिल रहा है और वहाँ पे आपको 5G chipset मिल रहा है। तो यहाँ पे अब कंफ्यूजन ये है कि यार 3000 कम में हम Redmi Note 10 Pro की तरफ जाएं जो कि एक सबसे बेस्ट ऑप्शन है, या फिर 3000 हम ज़्यादा दे के X7 को परचेज करें, सिर्फ वहाँ पे एक 5G chipset है। तो यहाँ पे वैसे मैंने आपको कल वाली वीडियो में और काफ़ी बार भी मैंने आपको बताया है कि इंडिया में अभी आने वाले लगभग एक से डेढ़ साल तक 5G का कोई मार्केट नहीं है ढंग का, और खासकर अगर हम आने वाले एक साल की बात करें तो 5G के बारे में सोचना भी बेवकूफ़ी है, क्योंकि अभी तक स्पेक्ट्रम की नीलामी नहीं हुई है, तो 5G network की हम बात तो कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर जिन लोगों को 5G 5G दिख रहा है और सिर्फ 5G के कारण स्मार्टफोन लेने के बारे में सोच रहा है, तो वो बहुत बड़ी बेवकूफ़ी कर रहा है, क्योंकि मेरे हिसाब से अभी आपके लिए सबसे शानदार option Redmi Note 10 Pro है और मेरे हिसाब से उस उस प्राइस का मार्केट लीडिंग ये फ़ोन आप इसे कह सकते हैं। सोलह हज़ार में AMOLED panel, ये मेरे हिसाब से काफ़ी शानदार डील है। वैसे आज हम कंपेयर करने वाले हैं Redmi Note 10 Pro का Realme X7 से, और कौन सा फ़ोन लेना चाहिए ये आखिर में आप खुद यहाँ पे समझ जाएंगे। पहले प्राइसिंग की बात कर लेते हैं। तो Redmi Note 10 Pro का जो बेस वेरिएंट है आपको छः चौंसठ देखने को मिलता है, जिसकी प्राइस इंडिया में लगभग पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया है। यहाँ पे बता दूं आपको U F S two point one की स्टोरेज टाइप आपको देखने को मिलती है और L P D D R four X RAM type आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। और बात करें वहाँ यहाँ पे वही अपने Realme X7 की, तो यहाँ पे आपको जो बेस रेंट है वो आपको छः एक सौ अट्ठाईस में देखने को मिलता है और उसकी शुरुआती कीमत आपको उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया, यानी कि बीस हज़ार रुपये यहाँ पे प्राइस है Realme X7 की और सोलह हज़ार रुपये है बेस रेंट की Redmi Note 10 Pro की। तो अगर हम बेस रेंट से कंपेयर करते हैं लगभग आपको चार हज़ार का यहाँ पे डिफरेंस है दोनों फ़ोन के बीच में। अब यहाँ पे फ़र्क क्या क्या देखने को मिलता है चार हज़ार के गैप में। सबसे पहले चिपसेट की बात करते हैं तो Redmi Note 10 Pro एक काफ़ी शानदार फोर जी चिपसेट लेके आता है, पावरफुल गेमिंग चिपसेट है, स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी टू जी। ये चिपसेट आपको पोको के एक्स थ्री में देखने को मिला है और उसके बाद शायद अभी तक ये दूसरा फ़ोन है जो आपको ये चिपसेट लेके आ रहा है। तो काफ़ी शानदार ट्राइड एंड टेस्टेड चिपसेट है, तो इसमें कोई शक नहीं है कि Note 10 Pro में आपको परफॉर्मेंस में कोई शिकायत देखने को मिलेगी। वहीं बात करें अपने Realme X7 की, तो ये एक बड़ा हाईलाइट ये है कि ये फ़ोन आपको बीस हज़ार में एक फाइव जी चिपसेट प्रोवाइड करा रहा है, जो कि है MediaTek Dimensity eight hundred। और यही चिपसेट आपको Narzo थर्टी प्रो में भी देखने को मिलेगा सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में, जो आपको सेम चिपसेट के साथ आता है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें चिपसेट की तरफ अगर आप ध्यान देंगे तो खैर उस प्राइस के हिसाब से काफ़ी सस्ता फाइव जी चिपसेट है। अगली बात करते हैं डिस्प्ले की, जिसमें सबसे मेन खेल यहाँ पे Xiaomi खेल चुका है कल, और यहाँ पे तीनों पूरी की पूरी जो सीरीज है वो आपको AMOLED panel के साथ यहाँ पे देखने को मिलती है। तो Note 10 Pro भी आपको एक सौ बीस हर्ट्ज वाली AMOLED panel, super AMOLED panel के साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, जो काफ़ी बड़ी बात है सोलह हज़ार रुपये के हिसाब से। वहीं Realme X7 आपको जो है वो सिक्सटी हर्ट्ज वाली एमोलेड पैनल के साथ आता है। वहाँ पे आपको एक फ़ायदा और ये होने वाला है कि Realme X7 आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी यहाँ पे प्रोवाइड करा रहा है, जबकि आपको Redmi Note 10 Pro में साइड माउंट फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलने वाला है। बैटरी वगैरह की बात करें तो अपना Realme X7 लगभग तैंतालीस सौ मिली की बैटरी के साथ आता है और साथ में 50 वाट की डॉट चार्जिंग यहाँ पे देखने को मिलती है। और जबकि अपने Redmi Note 10 Pro में यहाँ पे लगभग 33 वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ साथ 5020 मिली एम्पेयर की बैटरी देखने को मिलती है। तो बैटरी कैपेसिटी के हिसाब से अपना Redmi Note 10 Pro ज़्यादा है और फास्ट चार्जिंग के हिसाब से Realme X7 आपको बढ़िया फास्ट चार्जिंग यहाँ पे देता है। दोनों फ़ोन में आपको टाइप सी पोर्ट देखने को मिलता है, लेकिन फिर यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा Realme X7 आपको जो है वो 3.5 का ऑडियो जैक नहीं देता है, जबकि अपना Redmi Note 10 Pro में 3.5 का ऑडियो जैक देखने को मिलता है। तो अगर आपको एक्सटर्नल यहाँ पे ऐड करना हो अगर ईयरफोन वगैरह, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन Realme X7 में देखने को नहीं मिलेगा। Redmi Note 10 Pro की अगर लुक की बात करें और X7 Pro की लुक की बात करें तो यहाँ पे भी एक काफ़ी बड़ा डिफरेंस है। X7 series जो है आपको प्लास्टिक बैग के डिजाइन के साथ आती है और जबकि Redmi Note 10 Pro आपको ग्लास बैक डिजाइन आपको देता है, जो मेरे हिसाब से काफ़ी शानदार डील है। और साथ ही साथ आपको जो फ्रंट में भी गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन आपको देखने को मिलता है। उसके बाद अपने Redmi Note 10 Pro में एक दो और कमाल के फीचर है, जैसे कि सेल्फ क्लीनिंग स्पीकर यहाँ पे दिए गए हैं और डुअल आपको स्टीरियो स्पीकर यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो मेरे हिसाब से ये कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि Redmi Note 10 Pro को खास बनाती है और आपको एक इंटरटेनमेंट के हिसाब से भी स्मार्टफोन को काफ़ी ज़्यादा अच्छा यहाँ पे बनाती है। बाकी हम बात करें कैमरे की तो Realme X7 में आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर देखने को मिलने वाला है, चौंसठ मेगापिक्सल प्राइमरी, आठ मेगापिक्सल का वाइड और वो आपको नॉर्मल दो मेगापिक्सल का डेप्थ या फिर पोर्ट्रेट सेंसर। जबकि अपने Realme Redmi Note 10 Pro के अंदर अपना तीन कैमरा सेंसर आपको देखने को मिलता है। प्राइमरी चौंसठ मेगापिक्सल है जो कि आपको Samsung ISOCELL G W three sensor के साथ देखने को मिलता है। सेकेंडरी वाइड एंगल है आठ मेगापिक्सल का और पाँच मेगापिक्सल का मैक्रो और दो मेगापिक्सल का यहाँ पे आपको डेप्थ सेंसर देखने को मिलता है। दोनों एक सिंगल सिक्सटीन मेगापिक्सल की सेल्फी के साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। तो ओवरऑल ये दोनों स्मार्टफोन का कंप्लीट पैकेज है। और प्राइस के हिसाब से भी अगर देखा जाए तो दोनों का जो छः एक सौ अट्ठाईस वाला वेरिएंट है उसमें लगभग तीन हज़ार का यहाँ पे आपको फ़र्क देखने को मिलेगा। और ओवरऑल मेरे हिसाब से कंप्लीट पैकेज अगर हम बात करें तो Redmi Note 10 Pro best है अपने क्लास के हिसाब से और अपना Realme X1 भी सही है, लेकिन वहाँ पे आपको जो है फाइव जी चिपसेट एक बड़ा हाईलाइट है। तो मेरे हिसाब से मैंने आपको बोल दिया है, अगर आपको फाइव जी का शौक है और अपना सिर्फ फाइव जी का नशा है जो कि अभी आने वाले एक साल तक इंडिया मार्केट में सोचने की भी बेवकूफ़ी है, तो आप जा सकते हैं एक्स सेवन की तरफ। नहीं तो Redmi Note 10 Pro सबसे बेस्ट है सोलह हज़ार रुपये में। यही था कंप्लीट डिटेल दोनों फोन का। बाकी उम्मीद आपको वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब कर ले। तो आज को इतना ही। जय हिंद, जय भारत।